Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं gota Patti का इस्तेमाल करके प्रिंटेड कुर्ते के बाजू और गले का एक बहुत इजी और सुंदर सा डिज़ाइन बना रही हूँ। इसके लिए मैंने साढ़े तेरह इंच लंबी और तीन इंच चौड़ी एक पट्टी प्लाजो के कपड़े में से कट की है, इस तरह से। इस पट्टी को कट करके इसके पीछे मैंने फ्यूज़ पेपर चिपका लिया है ताकि ये थोड़ी सी स्टिफ हो जाए। प्रेस की हेल्प से मैंने यहाँ पर फ्यूज़ पेपर चिपकाया है। अब हम इस पट्टी को दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे इस तरह से। दोनों तरफ से फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने ये पट्टी तैयार कर ली है। अब हम ये बारीक सी ट्रायंगुलर शेप्ड लेस का इस्तेमाल करेंगे, इसके नीचे दबा के लगाएंगे हम इस लेस को। इस तरह की लेसेस आजकल बहुत ट्रेंड में हैं और कॉटन के सूट्स पर लगी हुई बहुत अच्छी लगती हैं। तो इस तरीके से दोनों साइड हम ये लेस दबा कर लगा लेंगे। आप चाहें तो थोड़े बड़े ट्रायंगल्स वाली लेस भी ले सकते हैं, बट मैंने ये सबसे बारीक ट्रायंगल्स वाली ही लेस ली है। अब ये पट्टी हमने तैयार कर दी है। अब हम इसको कुर्ते के सेंटर में लगाएंगे। ये डिज़ाइन मैं फ़्रॉक स्टाइल कुर्ती के लिए बना रही हूँ। आप चाहें तो सेम डिज़ाइन सिंपल कुर्ती के लिए भी बना सकते हैं। कुर्ती के फ्रंट हिस्से पर मैंने सेंटर में क्रीज बना ली है और अब हम इस पट्टी को बिल्कुल सेंटर में इस तरह से रखेंगे और इसके बीच में एक कच्चा टांका लगाएंगे। ऊपर से मैंने लगाते हुए थोड़ा गैप छोड़ा है क्योंकि ऊपर तो वैसे भी गला आ जाएगा और ये हिस्सा कट ही जाएगा। अब यहाँ पर मैं ये सिंपल गोटा लगा रही हूँ, जो बारीक वाला गोटा बाज़ार में मिलता है। थोड़े मोटे बखिए से ही मैं ये गोटा यहाँ पर अटैच करूँगी इस तरीके से। सबसे पहले हम गोटा दोनों किनारियों पर लगाएंगे। अब जैसे मैं यहाँ पर गोटा इस्तेमाल कर रही हूँ, वैसे ही आप चाहें तो साटन रिबन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आपको शाइनी लेस के साथ ये डिज़ाइन नहीं बनाना तो आप कॉटन की लेसेस का इस्तेमाल करके भी इस तरह का सिंपल सा डिज़ाइन बना सकते हैं। अब एक गोटा हम बिल्कुल बीच में लगाएंगे इस तरह से। और गले का ये सिंपल सा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर गला पलट लेंगे और बाद में मैं इसके ऊपर बटन्स भी लगाऊंगी।
गला मैंने यहाँ पर पलट लिया है, ये देखिए। अब हम बाजू का डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो क्योंकि मुझे सत्रह इंच लंबी बाजू चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर स्लीव्स चौदह इंच लंबी कट की हैं और इसके आगे लगाने के लिए बॉर्डर मैंने आठ इंच लंबा कट किया है। अब हम बॉर्डर को बाजू के ऊपर इस तरीके से रखेंगे कि बाजू की रॉन्ग साइड बॉर्डर की राइट साइड को फेस करें। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे इस तरह से। थोड़ा थोड़ा कपड़ा दबाते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। अब इसको खोल के इस तरह से, ये देखिए, इस तरीके से फोल्ड करेंगे सीधी तरफ और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाते हुए हम इसके बीच में ये ट्रायंगल्स वाली लेस को दबा देंगे इस तरीके से। बहुत ही सिंपल तरीके से हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है और कॉटन की कुर्ती पर बना हुआ ये डिज़ाइन बहुत ही ग्रेसफुल लगता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी ये लेस नज़र आ रही है अब अंदर से। अब हम इसके ऊपर ये गोटा लगाएंगे। तकरीबन 3.5 इंच चौड़ा ये बॉर्डर हमारा तैयार हो जाएगा इस तरीके से। आप चाहें तो बाजू के आगे ज़्यादा चौड़ा बॉर्डर भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही सुंदर लगता है। इस तरीके से गोटे की हम लाइंस को थोड़ी थोड़ी दूरी पर अटैच करते जाएंगे। ये देखिए, गोटा हमने अच्छे से अटैच कर दिया है। अब इसके नीचे मैं ये कॉटन वाली लेस लगा रही हूँ, जो कि बहुत इजीली मार्केट में मिल जाती है। इसके बिल्कुल नीचे हम आगे बढ़ाकर ये लेस लगा देंगे। तो बाजू का ये डिज़ाइन भी बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, अब इस फ्रॉक स्टाइल कुर्ती का फ्रंट पार्ट मैंने चुन्नटें डालकर तैयार कर दिया है। अब इस जोड़ के साथ साथ मैं ये वाइट कलर की लेस लगा रही हूँ बहुत ही सफाई से। अगर आप सिंपल कुर्ती बना रहे हैं तो इस तरह की लेस आप गले पर भी घुमाकर लगा सकते हैं या फिर बॉर्डर के साथ साथ भी लगा सकते हैं। इस तरह से अच्छे से इसको अटैच करेंगे।
तो डिज़ाइन हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कि मैंने लेसेस को किस तरह से चूज़ किया है। क्योंकि मेरे प्रिंट के अंदर वाइट और गोल्ड दो कलर हैं, इसलिए मैंने दोनों कलर की लेस ली है यहाँ पर, वाइट और गोल्ड। इसके गले पर भी मैंने छोटे छोटे मोतियों वाले बटन्स लगा दिए हैं और बहुत ही सिंपल और ग्रेसफुल ये डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हुआ है। इस तरह का सेम डिज़ाइन आप plain kurti पर भी बना सकते हैं। डार्क कलर की plain kurti पर बना हुआ ये डिज़ाइन और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए। और आप चाहें तो Kameez के घेरे पर भी ये सेम पैटर्न रिपीट कर सकते हैं, जो कि मैंने बाजू पर बनाया है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, ताकि आपको मेरे videos के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.